बीते 11 दिसंबर से एक युवक लापता है, जिसके बाद पीड़ित परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। फिलहाल पुलिस से शिकायत की गई है, अभी तक पुलिस को युवक का कोई भी सुराग नहीं मिल पाया है। क्या है पूरा मामला, रिपोर्ट देखिए।
क्राइम कंट्रोल को लेकर योगी सरकार के तमाम दावों के बीच कुछ ऐसी तस्वीरें आती हैं जो दिल को झकझोर देती हैं। ऐसा एक मामला है ghaziabad के लोनी क्षेत्र में mustafabad एक एरिया पड़ता है, वहाँ पर एक बीते 31 दिसंबर तक, मतलब बीती साल के 31 दिसंबर से एक लड़का गायब है, एक लड़का लापता है, जिसके बाद पुलिस को उसकी तस्दीक होती है, लेकिन उसके बाद अभी तक किसी भी तरह की कोई भी सूचना नहीं मिली है, ना ही कोई अपडेट आया है। ऐसे में हम परिवार के साथ मौजूद हैं और परिवार वालों से जानने की कोशिश करेंगे कि पूरा मामला क्या है। ये मोहम्मद हसीब के पिताजी हैं, जो लड़का अठारह साल की उम्र का है और गायब है बीते इकतीस ग्यारह दिसंबर से। तो बताइए पूरा मामला क्या है?
मामला यही है जी, मजदूर आदमी ठेली लगाते हैं वेज बिरयानी की। बस चार साढ़े चार बजे आए हैं। आने के बाद बच्चे घर में खेले कूदे हैं खूब अच्छी तरह, और देवती आई हुई थी मेरी, उसके साथ भी खूब खेला कूदा है वो। आने के बाद बच्ची को घर पहुंचा के आया बेटी के यहाँ, यहाँ आके घर आया। आने के बाद अपनी अम्मी से बोला बीस रुपये दे दो मैं अंडे खाई हूँ। बस बीस रुपये लेके गया, उसके बाद पलट के नहीं आया कभी। स्विच ऑफ उसी रात हो गया साढ़े नौ बजे। जब मैं घर में आया मैंने देखा कि हसीब नहीं है, तो मैंने जो फ़ोन किया साढ़े नौ बजे तो स्विच ऑफ आ। दस बज गए, ग्यारह बज गए, बारह बज गए, एक बज गया, दो बज गए, लेकिन स्विच ऑफ ही रहा। हमें बेचैनी लग गई पूरी रात, हमें परेशानी होते होते आज ये आलम है कि हम आज तक परेशान हैं। हमने पुलिस कंप्लेंट भी की है, पुलिस कंप्लेंट की है, पुलिस वालों ने कुछ लड़कों को उठा करके पूछताछ भी की है, लेकिन अभी तक कोई क्लू नहीं निकला।
पुलिस पे आपने कंप्लेंट की थी, कहाँ पर? सबसे पहले आप कौन सी चौकी या थाने किस जगह गए थे आप?
लोनी थाने गए थे जी।
लोनी थाने गए थे। आपने लोनी थाने में जाके बताया कि इस तरह की घटना हुई है, उसके बाद क्या हुआ था?
उन्होंने हमें चौकी भेज दिया, वहाँ दरोगा के हाथ में केस दे दिया।
चौकी में आपने बताया होगा कि आपका लड़का लापता है, उसके बाद उन्होंने क्या आगे क्या किस तरीके का उन्होंने कार्रवाई की?
उन्होंने कार्रवाई की, जो मिलने मिलने वाले उसके दोस्त थे उनके बारे में पूछा मैंने, जी हमें नहीं पता इसके दोस्त कौन है कौन नहीं, लेकिन कॉल डिटेल के हिसाब से उन्होंने जो भी लड़के थे उनको उठाया, पूछताछ करी, एक एक दो दो दिन हवालात में भी रखा, लेकिन उनसे कोई क्लूज नहीं निकला, मतलब कोई सबूत कुछ ऐसा नहीं मामला बना जो कि बच्चे का मेरे सुराग मिल सके।
अच्छा, जब से मोहम्मद हसीब जब से गायब हैं तब से उसके बाद किसी तरीके किसी अनजान व्यक्ति का फ़ोन आया आपके पास?
जी नहीं, आज तक नहीं आया, न पहले न बाद में।
और कोई दूसरा फिर कोई चक्कर आपको लगता हो ऐसा कुछ?
ऐसा कोई चक्कर नहीं है, मेरे बच्चों को टाइम ही नहीं मिलता। वो तो सुबह निकलते हैं आठ बजे और शाम को सात बजे तक, चार साढ़े चार बजे अपने घर आते हैं। उसके बाद फिर सामान लाना लूना ये वो इसमें लग जाते हैं, घंटा आध घंटा बाहर बैठने को मिलता है उनको यार दोस्तों में बस।
चलिए, आप परेशान मत होइए, पूरी कोशिश की जाएगी आपके लड़के को जल्दी वापस लाने में। इस बीच हमारे साथ मोहम्मद हसीब की माँ भी मौजूद है। मोहम्मद हसीब की माँ से जानने की कोशिश करेंगे। आप गई थी थाने, आपने बात की कुछ?
मैं थाने नहीं गई है कहीं, मैं मैं तो अपने घर पे यहाँ पे मेहमान आ जा रही इनके पास ही हूँ। मेरा बच्चा तो आज के दिन आया था यहाँ पे मिल नहीं रहा।
कोई कार्रवाई नहीं हुई अभी तक भी।
आपने अपने बच्चे से आखिरी बार कब बात की थी?
ग्यारह तारीख को शुक्रवार आज के दिन, जुम्मे के दिन।
किसी गुस्सा गुस्सा वुस्सा होकर नाराज़ होकर तो
उस दिन तो इतना खुश था मेरा बच्चा, बहन के गया था, ये बहन लड़की है हमारी, इसके देवती को छोड़ के आया था मेरी को। आया साइकिल खड़ी करी है, कह रहा मम्मी बीस रुपए दे दो मैं भी आ रहा हूँ चीज़ खा के। <laughs> जब से लौटा नहीं है।
आपकी बेटी को छोड़ने गए थे, आप कहाँ रहती हैं जहाँ पर वो छोड़ने गए थे?
ये प्रेमनगर लोनी में।
आपसे मिले थे जब छोड़ने आए थे?
जी, मेरे पास काफ़ी देर बैठा भी है, नाश्ता भी करा था उसने। उसके पास फ़ोन आया था कोल्ड ड्रिंक के लिए कि कोल्ड ड्रिंक गर्म हो रही है जल्दी आ जा। वो जब भी चला गया था फिर।
किसी तरीके से परेशान तो नहीं लग रहा था?
नहीं, खूब हंसा बोला है वो तो उस दिन मेरे से भी।
अच्छा, क्या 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 किस तरह की क्या आशंका लगती है आपको, ये बताइए।
ऐसा कुछ भी नहीं है, उस दिन तो कुछ भी नहीं था।
तो इस बीच जिनके घर पर छोड़ने गया था मोहम्मद हसीब, ये उनकी बड़ी बेटी हैं, इसी के साथ इनके जो हस्बैंड हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप उनके हस्बैंड हैं, आपके घर पे छोड़ने गया था आखिरी बार। इसके बाद कोई आपको किस पर, मतलब ये तो माता पिता हैं, इनका दिल से उस तरीके से हम बात नहीं कर पाएंगे। आप बताइए किस तरीके आपको किसी पर शक, किसी से कोई आपको लगता हो कुछ आशंकित हो आप किसी चीज़ को लेकर?
नहीं सर, कोई आशंकित नहीं है और लड़का बहुत सीधा है और बहुत खुश मिजाज का है। मैं पूरे पूरे दिन उसके साथ रहा हूँ, कोई कहीं से कुछ ऐसा नहीं लगा कि उसकी कोई दुश्मनी हो या किसी से कोई लड़ाई हुई हो, कुछ ऐसा कुछ नहीं है सर।
अच्छा, पर्सनल दुश्मनी नहीं थी कोई, पारिवारिक किसी आप लोगों की कोई दुश्मनी तो नहीं है ऐसा कुछ?
नहीं सर, कोई दुश्मनी नहीं है हमारा, तो बस सीधा खाना पकाना और घर पे ही है अपना।
तो कुछ मोहल्ले वाले लोग भी मेरे साथ मौजूद हैं जो हम, जिनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। ये बताइए किस तरीके का व्यवहार था, लड़का कैसे था, किस तरीके का व्यवहार था, कोई और आपको समस्या तो नहीं लगती उस?
नहीं नहीं नहीं, बच्चा सही था, कोई ऐसे नहीं ना बिगड़ा हुआ था ना कोई मतलब ऐसा भी नहीं था, बस बच्चों में खुश रहता था अपने, कोई ऐसा बच्चे की बात नहीं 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 नहीं, नहीं ऐसा बच्चे की नाराज़गी नहीं दिखी उस दिन तो, कोई नाराज़गी का मतलब ही नहीं था, बच्चा ऐसा नहीं था बच्चा।
ऐसा तो नहीं कि घर से नाराज़ होकर या और कोई?
गली मोहल्ले में भी ऐसा रहता था बच्चों की तरह हंसना बोलना सारी बात, किसी से कुछ नहीं, ज़रा ज़रा सारे बच्चे जिसके हैं उन्हें उठा के उनके साथ खेलने लगता था।
नहीं, वैसे सबसे खुश रहता बच्चों के अंदर ऐसा कुछ नहीं था, लड़का सही था, बिल्कुल बढ़िया है। पता नहीं चल रहा, बताओ एक महीने एक महीना आठ दिन हो गए और बच्चे का कहीं से कहीं तक कोई पता नहीं चल रहा है।
ये तो बहुत बड़ी जो चीज़ है, बहुत बड़ी बात है ये, लेकिन एक ग्यारह दिसंबर से गायब है लड़का, लापता है, इसके पीछे इसके पीछे देखिए कोई फिरौती को लेकर भी कॉल नहीं आई। मैं सीधे आपसे बात करूंगा, तो इसके पीछे आपको क्या लग रहा है कि मतलब किस वजह से वजह हो सकती है, या फिर पुलिस का जो ढीला रवैया है, ऐसा कुछ आपको लगता है?
भैया सुनने को तो कुछ बातें बहुत सी आती हैं, बहुत से ये कहते हैं कि चुपके से उठा लेते हैं, जेलों में डाल देते हैं, चुपके से उठा लेते हैं, कुछ भी करते हैं। अब पता नहीं, अल्लाह ही जाने, अल्लाह का हबीब जाने,
चुपके से उठा के जेल में डाल लेते हैं, इसके पीछे आप क्या मतलब क्या वजह हो सकती है?
अल्लाह ही जाने भैया क्या होता है, बता रहे हैं, सुना मैंने बहुत सी आके औरतें करती हैं बातें। तो
बुरा मत मानिएगा, कोई क्राइम रिकॉर्ड कुछ वैसा कुछ तो नहीं था उसका?
नहीं नहीं नहीं, अल्लाह ना कहा ऐसा वो बच्चा मासूम बच्चा भैया, गरीब आदमी, ऐसे किराए क्या करेंगे ऐसे बच्चे, ऐसा कुछ नहीं। पड़ोस में किसी, हम पड़ोसी हैं, माशाल्लाह बच्चा ऐसा मजदूर है इंसान, अपने दिन भर सुबह चार बजे उठ के बिरयानी बनानी, शाम को चार बजे आना, बच्चों में खेलना, कोई ऐसा बच्चे को नहीं नहीं नहीं, कोई ऐसे बच्चों में मोहल्ले में कोई भी ऐसी दुश्मनाई नहीं थी, कुछ भी नहीं था, अच्छा सलूक था, कोई ऐसी लड़ाई झगड़ा भी नहीं था और कुछ भी नहीं।
मोहल्ले में किसी से कोई
जैसे औरतें कह नहीं रही, जैसे मतलब दंगों में उठा रहे हैं जो, तो हो सकता है दंगों फंगों में उठा रहे हो भैया, तो ऐसा कहीं हो पता लगा लो, कहीं जेल फेले में हो।
हाँ हाँ, नहीं तो उसमें भी उसके बाद भी पुलिस के वो बताना ज़रूरी होता है। आप माँ है, आप ये बताइए, आपकी मैं जो आपकी बात है वो ऊपर पहुँचाने पहुँचाऊँगा, तो आप बताइए कि आप क्या कहना चाहती हैं इसको लेकर।
जी सर, जो लास्ट की कॉल है उस पर कार्रवाई करवाओ, उस पर मेरे बच्चे के, मेरा बच्चा चाहिए मुझे बस।
लास्ट में जिसकी कॉल आई थी उस पर किसी तरह की कार्रवाई नहीं हुई, उसका पता लगा है किसकी कॉल थी वो?
ये नहीं मालूम मुझे, ये तो पुलिस वालों को ही मालूम होगा। लास्ट की कॉल पे कार्रवाई नहीं हो रही। मेरा बच्चा उसे
और जिसने नंबर नंबर भी मांगा उसी
अच्छा, आपकी बात जो है अधिकारी तक पहुंचाएंगे, आप क्या कहना चाहती हैं उनसे?
भाई मेरी कॉल को लास्ट की मैं उस पर कार्रवाई ज़्यादा ज़रूरी हो, मेरे बच्चा जो मेरे को मिल जाए।
जल्दी से जल्दी आपका बच्चा आपको मिल जाए। ये बताइए, पुलिस की तरफ से कोई ढिलाई तो आपको नहीं दिख रही?
देखो जी, पुलिस की तरफ से ढिलाई तो ढिलाई ढिलाई दिख रही है, जब अभी तक कोई क्लू सामने नहीं आया या कोई सुराग नहीं मिला मेरे बच्चे का।
खुलकर बताइएगा।
उस एक घर से किसी ने उसका नंबर भी लिया एक लड़के से उसी दिन, उसका भी आज तक उन्होंने पुलिस वालों ने पता नहीं लगा पाया कि नंबर किसने लिया। एक लड़के से नंबर लिया है और वहाँ उन्हें दो तीन जने को उठाया भी है, लेकिन उन्होंने लड़के ने उसे पहचानने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा वो नहीं है, उसे बुलाओ जिसने वो बता रहा सारा हुलिया कि लंबे बाल है और बाल वैसे रखता है, जिसने मुझसे उसका नंबर लिया शुक्र वाले दिन ही ग्यारह तारीख में, पर उसके अभी तक उन्होंने पकड़ नहीं करी।
ये जो आपके घर से जब हम बाहर निकलते हैं तो वो जो चौकी मौजूद है, कस्बा चौकी, उसी में उसी में आप बच्चे चल रही है।
जी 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 इकराम नगर पुलिस चौकी में ही कार्रवाई चल रही है।
चलिए हम एक रामनगर पुलिस चौकी चलते हैं आपके साथ, वहाँ जानने की कोशिश करते हैं कि आगे किस तरीके की कार्रवाई हो रही है, किस तरीके की चीज़ें निकल कर सामने आती हैं। चलिए।
और जब हमारी टीम इस पूरे मामले को लेकर पुलिस से बात करने के लिए पहुंची तो पुलिस ने गोपनीयता का हवाला देते हुए कुछ भी कहने से मना कर दिया। फिलहाल उम्मीद करते हैं पुलिस अपना काम सही तरीके से करे और लापता युवक जल्द से जल्द अपने माँ-बाप से मिल सके। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।